स्टूडेंट्स, आप लोग मेरी वीडियो को बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं और आप लोगों ने मेरे फाइव के सब्सक्राइबर करवा दिए, तो उस चीज़ के लिए थैंक्स। लेकिन मैं यहाँ पे एक बहुत ही अच्छे टॉपिक के साथ आया हूँ, electrical devices and electronic devices. कहने के लिए तो ये बहुत छोटा सा टॉपिक है, इसके बारे में कोई ज़्यादा चीज़ें हमें बताता नहीं और हमें इसके बारे में पता भी नहीं चलती। लेकिन हमें कहीं ना कहीं, जैसे हम इलेवेंथ या ट्वेल्थ में जाते हैं उसके बाद, या फिर हम छोटी क्लासेस में भी रहते हैं, टेंथ या नाइन्थ की बात कर लेते हैं, तो वहाँ उतना ज़्यादा बात नहीं होती, लेकिन इलेवेंथ ट्वेल्थ में इस बारे में बात होती है, लेकिन हमें चीज़ें पता नहीं होती। तो इसीलिए आप मेरी वीडियो में आए हैं और मैं इस वीडियो के थ्रू पूरा मैं आपको डाउट क्लियर कर दूंगा। आपको कोई दूसरी वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं। यहाँ पर आप बस एक पॉइंट समझ लेंगे और उस पॉइंट के थ्रू आप इन दोनों को चीज़ों को समझ लेंगे, दोनों में अंतर क्या है, आखिर ये चीज़ें होती क्या है, और इनके बीच में उसी एक पॉइंट के थ्रू सारे डिफरेंस आप क्रिएट कर पाएंगे। इसी तरीके का मेरा पढ़ाना होता है हर वीडियो में, आप लोगों को पता है, मेरी वीडियोस देखते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं, ठीक है। सबसे पहली चीज़ एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, किसके लिए, इलेक्ट्रिकल डिवाइसेस के लिए। तो ये मैंने मोटर लिया हुआ है और मैं ये पिछली वीडियोस में भी यूज़ कर चुका हूँ क्योंकि इससे बहुत अच्छी तरीके से चीज़ें क्लियर होती हैं। तो मैं आपको बताना चाहूँगा, the electric current, electric current flow हो, देखिए इलेक्ट्रिक करंट फ्लो होता है, होता है ना। अब किस में होता है हमें पता है किस में होता है। पहली चीज़ कंडक्टर, दूसरी चीज़ सेमीकंडक्टर, इंसुलेटर में फ्लो नहीं होता है। तो इलेक्ट्रिक करंट जब फ्लो होता है हमारे कंडक्टर में, तो ऐसी डिवाइसेस को, ऐसी डिवाइसेस जिसमें इलेक्ट्रिक करंट फ्लो हो, ऐसी डिवाइसेस जिसमें इलेक्ट्रिक करंट फ्लो हो कंडक्टर्स के थ्रू। मैं आपको क्या समझाना चाह रहा हूँ समझना, क्योंकि देखिए ये मोटर जो है वो पूरी तरीके से किससे बनी है, कंडक्टर से बनी, जो कि इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट कर पाते हैं। जैसे कि मैं आपसे बात करूं, आयरन है, स्टील है, एल्युमिनियम है, कॉपर है, ये सब इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करते हैं। तो ऐसी चीज़ों से ही हमारी क्या बनी हुई है, मोटर बनी हुई है। तो यहाँ पर ये क्या करता है, इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करता है। तो ऐसे डिवाइसेस जो इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करती हैं, ठीक है, वो भी कंडक्टर्स के थ्रू, उसको हम क्या कहते हैं, इलेक्ट्रिकल डिवाइसेस। वहीं हम बात करते हैं इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस की, जैसे कि आपका मोबाइल फोन आप जो देख रहे हैं वो क्या है, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस, बट उसमें भी सेमीकंडक्टर का यूज किया गया। तो the electric current flowing through a semiconductor, ठीक है ना। आप समझना मैं क्या बताना चाह रहा हूँ कि ऐसी डिवाइसेस, ऐसी डिवाइसेस जिसमें इलेक्ट्रिक करंट तो फ्लो हो बट सेमीकंडक्टर के थ्रू फ्लो हो, तो उनको हम क्या कहते हैं, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस। ये चीज़ अगर आप समझ गए जो मैंने आपको बताई है, तो इससे आप आगे की और चीज़ें डिफरेंस में लिख पाएंगे और उसी के साथ साथ हमें ये चीज़ें पता होनी चाहिए कि आखिर इन दोनों में क्या डिफरेंस। सिंपल सी चीज़ है, जिसमें करंट फ्लो हो कंडक्टर के थ्रू, ऐसी डिवाइस है जिसमें करंट फ्लो हो कंडक्टर्स के थ्रू, उसको हम इलेक्ट्रिकल डिवाइसेस, और ऐसी डिवाइसेस जिसमें करंट फ्लो हो सेमीकंडक्टर के थ्रू, ऐसी डिवाइसेस को हम क्या कहते हैं, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस। सबसे पहले ये वाला पॉइंट लिख लेते हैं और ये वाले पॉइंट लिखने के बाद आपको मैं बताऊंगा कि सारे डिफरेंस कैसे होते हैं। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। चलिए लिखते हैं। सबसे पहली चीज, the electric current flowing through a conductor is called electrical devices, ठीक है। अब यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पे वन नंबर दे देते हैं, यहाँ पर ये एरो को हटा के वन नंबर कर देते हैं, ठीक है। The electric current flowing through a semiconductor, ठीक है, सेमीकंडक्टर के थ्रू जब इलेक्ट्रिसिटी फ्लो होती है तो हम उसको क्या कहते हैं, इज कॉल्ड electronic devices, ठीक है। चलिए अब ये चीज़ हमें पता हो गई। दूसरी चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, इलेक्ट्रिकल डिवाइसेस जो होती हैं उनके पास ऐसी एबिलिटी नहीं होती है कि वो डिसीजंस को ले सके। अभी मैं क्या बात कर रहा हूँ, आप लोग भी सोच रहे हैं क्या कि सर बोल क्या रहे हैं। मैं आपको बताना चाहूँगा, जैसे आप मोबाइल चलाते हैं, ठीक है ना, मोबाइल आप चलाते हैं तो मोबाइल के पास इतनी एबिलिटी होती है कि वो खुद से कुछ चीज़ें कर लेती है। जैसे सपोज मैं आपसे कहूँ कि, जैसे मैं आपसे सपोज कहूँ कि मैं यहाँ पर अपने मुंह से, जैसे मैंने यहाँ पे आप गूगल सर्च का यूज़ करते हैं, मतलब गूगल सर्च का यूज़ करते हैं, उसमें कभी-कभी आप वॉइस से सर्च कर लेते हैं कि मुझे कोई चीज़ सर्च करनी है तो मैंने बोल दिया और वो चीज़ सर्च हो गई। तो मैंने जैसे ही बोला तो मेरी जो सेमीकंडक्टर उसके पास इतनी एबिलिटी है कि वो डिसीजन ले सकती है। मतलब कि जैसे मैंने बोला कि, जैसे मैंने मैंने क्या बोला कि मुझे डिफरेंस बताओ electrical and electronic devices में, मैंने बोला, तो जब वो सर्च करेगा तो उसके पास एबिलिटी है कि वो सर्च कर पा रहा है चीज़ों को, वो आपको कुछ चीज़ें दे पा रहा है, ठीक है, भले ही वो किसी इंटरनेट के थ्रू दे पा रहा है, बट उसके पास ये एबिलिटी है कि वो डिसीजन ले पा रहा है, ठीक है ना। कभी-कभी हमें क्या होता है, मोबाइल की बैटरी जो है वो, या फिर कह सकते हैं मोबाइल की हाँ बैटरी ख़त्म हो गई है, तो उसके पास ये एबिलिटी है कि वो डिसीजन ले पा रहा है कि मोबाइल की बैटरी ख़त्म हो गई, आपको अलर्ट दे रहा है कि आप मोबाइल चार्ज में लगा, लगा लो, उसके पास ये एबिलिटी है। बट वही मैं आप सिंपल से एक एग्जांपल लूँ किसका, इलेक्ट्रिकल डिवाइसेस का, तो जैसे बल्ब जल रहा है, बल्ब के पास ये एबिलिटी नहीं होती है कि वो जो है हमें डिसीजन ले पाए। जैसे सपोज कोई बल्ब जल रहा है और वो बहुत ज़्यादा ओवर हीट हो गया है, अब वो फूटने वाला है या कह सकते हैं ख़राब होने वाला है, तो उसके पास ये एबिलिटी नहीं है कि वो वार्निंग दे सके कि प्लीज़ मुझे बंद कर दो, मैं ख़राब होने वाला हूँ। तो उसके पास ये एबिलिटी नहीं है, मतलब इलेक्ट्रिकल डिवाइसेस के पास ये एबिलिटी नहीं है कि वो बता सकें कि मैं यहाँ पर डिसीजन लेना चाहता हूँ, मैं बंद होना चाहता हूँ, ये एबिलिटी नहीं। ठीक उसी तरीके से जैसे मैंने यहाँ पे मोटर बताया, मोटर कभी आपको ये नहीं बताएगा कि मैं जलने वाला हूँ या फिर चलते चलते ख़राब होने वाला हूँ तो मुझे आप प्लीज़ ठीक करवा लें, ये एबिलिटी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस के पास नहीं होती, बट इलेक्ट सॉरी इलेक्ट्रिकल डिवाइसेस का, बट इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस के पास होती है। तो मैं यहाँ पे दूसरा डिफरेंस क्या लिख सकता हूँ, इट हैव नॉट, या फिर हम कह सकते हैं it can not ability to take decision. I hope आपको इस चीज से बहुत ज्यादा क्लियरेंस हो गया होगा, ठीक है। It can ability to take decision, ठीक है। चलिए तीसरी चीज बात कर लेते हैं। थर्ड डिफरेंस बहुत ही सिंपल सा चीज है कि जो हमारी Electrical डिवाइसेस होती हैं वो वर्क करती हैं एसी पे, और जो हमारी electronic डिवाइसेस है वो वर्क करती हैं किस पे, डीसी पे, ठीक है ना। और उसके आगे का भी मैं आपको डिफरेंस बता देता हूँ, उसके बाद मैं लिख दूंगा। जो फोर्थ नंबर का डिफरेंस ये है कि जो हमारी Electrical डिवाइसेस है वो इलेक्ट्रिसिटी या फिर कह सकते हैं वोल्टेज को और करंट को प्रोड्यूस करती हैं, वहीं जो हमारी electronic डिवाइसेस है वो करंट और वोल्टेज को कंट्रोल करती हैं। ये क्या करता है, प्रोड्यूस करता है, ये क्या करता है, उस चीज़ को कंट्रोल करता है। तो यही दो डिफरेंस पहले हम लिख लेते हैं, उसके बाद में हम आगे बढ़ेंगे और भी डिफरेंस, क्योंकि दोनों एक दूसरे से रिलेट करते थे इसलिए मैंने दोनों को एक साथ बता दिया। तो इसको पहले लिख लेते हैं, Electrical devices work with AC, और यहाँ पर हम क्या लिख सकते हैं, electronic devices work with DC, ठीक है। उसके बाद फोर्थ क्या है, Electrical devices produce voltage and current, ठीक है। और जो हमारी electronic डिवाइसेस होती हैं वो क्या करती हैं, कंट्रोल करती हैं। ये क्या करता है, प्रोड्यूस करता है। Electronic devices control current and voltage, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सो फिफ्थ डिफरेंस भी इसी से रिलेटेड है कि यहाँ पर क्या electronic डिवाइसेस कंट्रोल करती करंट और वोल्टेज को यहाँ पर प्रोड्यूस करती, ठीक इसी से रिलेटेड है कि जो हमारे Electrical डिवाइसेस होते हैं इसके लिए हम क्या का यूज कर सकते हैं, it work with, it work with high voltage and current. यहाँ पर मैंने शॉर्ट फॉर्म यूज कर लिया है वोल्टेज एंड करंट, कौन सा, हाई वोल्टेज और करंट। यहाँ पर क्या होता है, सिंपल सी चीज, फिफ्थ डिफरेंस क्या है कि it work with Low voltage and current. So ये वाला पॉइंट जो है इंपॉर्टेंट है कि जो हमारी Electrical डिवाइसेस होती है वो हाई वोल्टेज वर्क करती है। अब हाई वोल्टेज मतलब क्या है कि अगर मैं आपसे बात करूं, जैसे मोबाइल जो है हमारी 9 वोल्ट 12 वोल्ट 15 वोल्ट में काम कर जाती है, वहीं अगर मैं मोटर को यहाँ पर 12 वोल्ट 15 वोल्ट में लगाऊंगा तो कुछ फ़र्क ही नहीं पड़ेगा। मतलब मैं ये कह सकता हूँ ना कि ये लो वोल्टेज पे वर्क करती हैं और करंट पे, और ये हाई वोल्टेज और करंट पे वर्क करती हैं। यहाँ पर एक चीज़ और आप जोड़ लेना, मिनिमम वोल्टेज जो होता है, मिनिमम वोल्टेज, मिनिमम वोल्टेज जो होता है वो 110 वोल्ट होता है, ठीक है। और यहाँ पर मिनिमम 5 वोल्ट होता है, 5 वोल्ट इज मिनिमम। मतलब कि अगर आप ये चाहते हैं कि मेरी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस काम करे तो सिर्फ मिनिमम कम से कम 5 वोल्ट होना चाहिए, और अगर आप ये चाहते हैं कि मेरी Electrical डिवाइसेस वर्क करें तो कम से कम 110 वोल्टेज करंट होना चाहिए। तो आई होप आप इस चीज़ से बहुत ज़्यादा अंडरस्टैंड हो गए होंगे, आपको ये चीज़ें पता चल गई होंगी। और ऐसी वीडियोस देखना चाहते हो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ताकि मैं और ऐसी वीडियोस आप लोगों के लिए बना पाऊँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Make easy, learn easy.